घर पे स्वामिनी का प्रोग्राम रखा था, उनको बोल के भी आया था कि ढाका जी सर आपको आना है और आपको लड्डुओं से तोलूँगा, ये मेरी इच्छा है।
जी जी जी।
पहले तो बच्चे को समझना चाहिए कि बच्चा किस टाइप का बच्चा है, बच्चा क्या चाहता है, इसको कैसे सिखाया जा सकता है।
प्रिंस ही एक ऐसी स्कूल है जो कहते हैं ना वो करके दिखाते हैं।
मैं ये कहना चाहूँगी कि 2026 में मैं नीट में ऑल इंडिया टॉप करूँगी।
बेटी के मामा जी श्रीमान घनश्याम जी सैनी महात्मा ज्योतिबा फूले की प्रतिमा भेंट कर बेटी को सम्मानित करें। जी नमस्कार, प्रिंस एजुकेशन ऑफ सीकर की अग्रणी संस्थान Prince School Sikar से मैं प्रकाश बीचर। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा जारी टेंथ के परिणामों में संपूर्ण राजस्थान भर में थर्ड रैंक के साथ संपूर्ण शेखावाटी और मरुधरा को गौरवान्वित करने वाली राजस्थान के झुंझुनू जिले के चिड़ावा के सुल्तानाबाद की सैनी परिवार की एक सपूत प्रतिभाशाली बेटी, जिसने Prince School Sikar में पढ़कर 99.33 का बेहतरीन स्कोर बनाया है। बेटी Chanchal सैनी हमारे बीच मौजूद है। मेरे बाईनी तरफ Chanchal के पिताजी श्रीमान विजेश जी सैनी, विजेश जी सीकर के मेडिकल डिपार्टमेंट में काम करते हैं। आप इनकी माताजी श्रीमती सुशीला जी सैनी जो पेशे से एक सरकारी शिक्षिका है। तो सबसे पहले Chanchal से बात करते हैं। Chanchal, बहुत बहुत बधाई हो आपको।
Thank you sir.
आज बड़ा पचरंगी साफा बहुत अच्छा लग रहा है आपको, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
जी जी जी। तो Chanchal, आपका बहुत अच्छा स्कोर है, अब आगे क्या करोगे आप?
मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ।
अच्छा, डॉक्टर बनना चाहते हो आप। प्रिंस में कितने साल पढ़े आप?
दो साल।
दो साल में आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है?
स्टार्टिंग में तो मैं बहुत ज़्यादा एवरेज बच्ची थी, लेकिन फिर धीरे धीरे मैंने प्रोग्रेस किया और फिर लास्ट टाइम में आते आते मैंने स्कोर अच्छा किया।
जी जी। तो दो सालों में कई बार उतार चढ़ाव आया होगा, तो उस टाइम कैसा महसूस होता है, डिमोटिवेट नहीं हुए?
आया था। डिमोटिवेट तो नहीं हुई, लेकिन पापा कहते थे बहुत कम नंबर आए हैं, कभी कभार स्कूल भी ले जाते थे।
जी जी। तो बराबर मॉनिटरिंग कर रहे थे?
हाँ, लेकिन कई क्लास में लड़के ऐसे कहते थे हमारे पेरेंट्स तो कुछ ही नहीं कहते। तब लगता था कि मेरे पेरेंट्स ऐसे क्यों बोलते हैं, लेकिन अब लगता है वो बहुत सही था।
जी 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 जी। बिल्कुल। जिस टाइम स्कोर गिरता था तो मम्मी और पापा के द्वारा डांट पड़ती थी।
हम्म।
उस टाइम ये ज़रूर लगता था कि ये क्यों डांट रहे और बच्चों को तो उनके पिताजी नहीं डांटते, पर जब रिजल्ट आया तब आपको उस चीज़ों का एहसास हो गया। अक्सर मैं कहता हूँ कि अगर आपको घर परिवार में कोई डांट रहा है तो आप उनका एहसान मानिए, क्योंकि जिन बागों में माली नहीं होते वो बाग जल्दी ही उजड़ जाया करते हैं। इसलिए माँ की डांट और पिताजी की डांट के पीछे सक्सेस का राज छुपा होता है। ये बेटी बहुत मेहनती है और कहते हैं कि सक्सेस का एक हमेशा मेन कारण रहा है कि ये सफलता उसी को मिलती है जो मेहनत करता है, उस पर ये फिदा हो जाती है। कितने घंटे पढ़ा करते थे आप दिन भर?
मैंने टाइम देख के स्टडी नहीं की, बस मैं टारगेट कर लेती थी कि ये टॉपिक मेरे को ये ये इस सब्जेक्ट में ये ये चैप्टर मेरे को करने हैं, तो ये करके सोऊँगी, चाहे मैं कितने घंटे पढ़ूँ।
चाहे उस रात सोना ही नहीं हो।
हाँ।
तो एग्ज़ाम टाइम, जैसे आपका बोर्ड एग्ज़ाम आया टेंथ का, उस टाइम से दो महीने के पहले की आपकी दिनचर्या क्या रही और उससे शुरू के पहले की क्या थी?
हम्म।
स्टार्टिंग में तो मैं टेस्ट होता था तभी टेस्ट के पहले पढ़ती थी, फिर धीरे धीरे रेगुलर स्टडी करना शुरू किया और फिर प्री बोर्ड्स में आते आते शॉर्ट नोट्स बनाने स्टार्ट किए और NCERT की लाइन टू लाइन पढ़ी।
जी जी जी। जी। जी जी जी।
मतलब मैंने इवन मैथ की NCERT भी पढ़ी थी।
क्या बात है, बहुत बढ़िया।
और फिर टेस्ट के पेपर्स थे, जो पुराने पेपर्स थे उनको भी दोबारा सोल्व किया। अदर स्कूल से जो भी पेपर आए मेरे पास मेरी फैमिली में वो भी सोल्व किए मैंने।
बिल्कुल, वो भी अदर स्कूल वाले भी। अब आप मुझे ये बताओ, एग्जाम से जस्ट पहले आपने अपने आप को तंदुरुस्त और स्वस्थ रखने के लिए क्या कुछ किया है?
मैं एग्ज़ाम टाइम में रनिंग करती थी और जो एग्ज़ाम टाइम में और रेगुलर बेसिस पे रनिंग करती थी और जो रस्सी कूदते हैं वो भी कूदती थी मैं।
हम्म, हम्म। तो रनिंग के फौज में जाने का सपना था क्या उस टाइम?
पापा ऐसे कहते थे कि तेरे को आर्मी में भेजेंगे, आर्मी डॉक्टर बनाएंगे, तो वहाँ पे रनिंग करनी पड़ेगी, तू दौड़, ऐसे कहते थे।
अच्छा, दौड़। तो वो साथ में वो काम भी हो रहा था और मेन चीज़ आप में एनर्जी भी आ रही थी, स्वस्थ थे, दिमाग भी ठीक रहता था। ब्रजेश जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई हो।
धन्यवाद सर।
प्रिंस के बारे में क्या कहोगे आप?
प्रिंस अपने पूरे राजस्थान में प्रिंस ही एक ऐसी स्कूल है जो कहते हैं ना वो करके दिखाते हैं।
जी जी।
मैं कुछ समय पहले और जो अपने प्रिंसिपल है मनोज ढाका जी, उनके पास गया और Chanchal के एक सब्जेक्ट English में नंबर आठ नंबर कटे थे।
जी जी। जी।
उस टाइम मैं उनके पास गया, मैंने उनको कहा कि सर आठ नंबर कटे हैं और मैं तो Chanchal की मेरिट में आने की मेरी इच्छा है कि Chanchal मेरिट में आए।
जी।
तो उन्होंने मेरे को एक ही बात कही, उन्होंने ब्रजेश जी Chanchal मेरिट में आएगी और 99% से ऊपर आएंगे।
जी।
तो मैंने कहा सर 99% से ऊपर कैसे आएंगे, तो इसके तो आठ नंबर कट गए।
जी जी जी।
तो उन्होंने कहा ब्रजेश जी मैं लिख के देता हूँ आपको कि 99 पॉइंट से ऊपर नंबर आएंगे।
जी।
तो मैं उनकी बात मान के मैं घर पे आ गया।
ढाका जी को इस बेटी पर भरोसा था?
बिल्कुल इस पे भरोसा था। तो वो बात मैं आज भी मैं सोचता हूँ ना घर बैठे, तो मेरे दिमाग में वही बात घूमती है कि ढाका जी सर को ये कैसे मालूम कि 99% से ऊपर ही आएंगे नंबर। तो प्रिंस का मैं इसलिए सबसे बड़ा धन्यवाद देना चाहता हूँ, जो कहते हैं ना वो करके दिखाते हैं। ढाका जी को मैं घर पे स्वामिनी का प्रोग्राम रखा था, उनको बोल के भी आया था कि ढाका जी सर आपको आना है और आपको लड्डुओं से तोलूंगा, ये मेरी इच्छा है।
जी जी जी। क्या बात है।
हाँ, तो ढाका जी को कोई ज़रूरी काम होने की वजह से वो नहीं आ पाए।
सुशीला जी, आपको भी बहुत बहुत बधाई हो।
Thank you sir.
एक माँ को कैसा लग रहा है आज?
बहुत अच्छा लग रहा है सर।
तो बेटे के बारे में आप बताओ कुछ दिलचस्पी बातें।
ये बचपन से तो ज़िद्दी थी, मतलब कि क्वेश्चन बहुत पूछती थी कि ये कैसे हो गया, ये मतलब इसकी क्रिएटिविटी है ना वो बहुत थी। हर क्वेश्चन का मतलब इसको आंसर चाहिए कि ये कैसे हो गया।
बिल्कुल,
मैं वैसे Science की टीचर हूँ तो ये Science के क्वेश्चन पूछती थी लगभग, तो मैं हाँ।
तो कहीं ना कहीं आप संतुष्ट कर देते इसको। सुशीला जी, आप खुद एक शिक्षिका हो, तो असल मायनों में एक अच्छी शिक्षा के मापदंड क्या है, कैसी होनी चाहिए आज के ज़माने में शिक्षा?
अच्छी तो वही होनी चाहिए कि पहले तो बच्चे को समझना चाहिए कि बच्चा किस टाइप का बच्चा है, उसको कैसे हाँ बच्चा क्या चाहता है, इसको कैसे सिखाया जा सकता है।
चाहता क्या है बच्चा,
बच्चे के साथ मतलब कि ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते अपन।
की परख होनी चाहिए। जी जी जी,
बच्चा जो चाहता है ना उसको वैसे ही सिखाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। एक अच्छी स्कूल किसे मानते हो आप?
अच्छी स्कूल वही है सर जो कि बच्चों को मतलब कि एक तो अपने घर परिवार की तरह रखे, अनुशासन में रखे।
जी जी, अनुशासन में रखें। कहते हैं कि अनुशासन ही सफलता की पहली सीढ़ी, पहला मार्ग है।
और वो सब सर अपने PrinceEduHub में बहुत अनुशासन है, वो मैंने खूब देखा वहाँ।
अच्छा, खूब देखा आपने। किन मायनों में आपकी प्रिंस सबसे बेस्ट है?
मैं बच्ची को वहाँ छोड़ के, जब कि इसकी एग्ज़ाम टाइम में छुट्टियाँ चल रही थी ना लास्ट में, तब भी मैं बच्ची को उनके पास ही छोड़ के जाती थी, क्योंकि मेरी स्कूल में भी बोर्ड की एग्ज़ाम चल रही थी, तो मुझे छुट्टियाँ नहीं मिल रही थी।
जी जी। हम्म हम्म। जी जी जी।
तो मैं बीच बीच के जो गैप आते थे ना स्कूलों के, तो मैं उन सर के, प्रिंसिपल सर है ना वहाँ के, उनके पास ही छोड़ के जाती थी कि सर इसको अपने पास बैठाए रखना, ये घर पे अकेली रहती है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ,
फिर जैसे ही मैं दो बजे घर आती ना तब ही आती थी वहाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको। Chanchal 99.33 का स्कोर है। कितने घंटे पढ़ाई कर लेती थी आप स्कूल के अलावा?
स्कूल के अलावा छः सात घंटे।
छः सात घंटे। आपके टेस्ट भी होते थे कंटिन्यू, टेस्ट सीरीज चलती थी, उसका कितना योगदान मानते हो?
हाँ, टेस्ट सीरीज चलती थी। बोलूँ तो बहुत ज़्यादा योगदान है, क्योंकि हर एक हफ्ते में एक टेस्ट कंपलसरी है। ज़्यादा हो तो हो जाएंगे, लेकिन एक तो कंपलसरी है। तो उस टेस्ट के कारण पूरा हफ्ते का रिवाइज हो जाता था एक साथ।
जी जी, बहुत बढ़िया।
क्वेश्चंस भी, क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी उसके अंदर ज़्यादा हो जाते हैं, तो प्रैक्टिस भी इंक्रीज हो जाती थी।
जी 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 जी। टेस्टों से रिजल्ट में सुधार आता है।
हाँ।
और टेस्टों के साथ फिर आपके मोटिवेशनल सेमिनार भी हुआ करते थे, आपने कभी भाग लिया?
हाँ, मैंने लगभग हर में भाग लिया है।
हर में भाग लिया आपने। आप इतनी प्रतिभाशाली बेटी हो तो आप आइडियल किसे मानते हो अपना एजुकेशन में, या इन फ्यूचर की बात करें तो आप किसको देख के आगे बढ़ रहे हो कि मुझे उनकी तरह ये कुछ बनना है, ये करना है? कौन सा आइडियल कोई तो होगा, कौन है?
घर में ही है, मम्मी है।
अच्छा, मम्मी है।
मम्मी ने मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत की है।
बहुत ज़्यादा मेहनत की। किस प्रकार मम्मी का सहयोग रहा आपको?
मम्मी का बहुत ज़्यादा सहयोग है।
देखिए, बेटी भावुक हो चुकी है, क्योंकि एक माँ और बेटी का रिश्ता बहुत गहरा, बेजोड़, अटूट रिश्ता होता है। माँ ने भी शायद बेटे के साथ रात रात भर जाग जाग के मेहनत की है। बेटी को जब भी कोई तकलीफ आई तो तकलीफ सबसे पहले माँ को हुई। माँ और बेटी के बीच का ही संबंध है, यही एक दूसरे को हमेशा बांधे रखते। देखिए, माँ भी भावुक हो चुकी है, बेटी बहुत जिद्दी है। कहते हैं कि वहाँ तूफान भी हार जाते हैं जहाँ कश्तियाँ जिद पे होती हैं। और इस बेटी की अच्छी मेहनत और जिद्दी हौसलों के सहारे आपका 99.33 का स्कोर बना है। इस बड़े स्कोर के लिए संपूर्ण सैनी परिवार को, सुशीला जी, विजेश जी, Chanchal, आपको बहुत बहुत बधाई।